नमस्का न्यूस वानेशन देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रश्मी राजन सुप्रीमो लालू पृषाद यादव की सेहत खराब है ये खबर किसी से छिपी होई नहीं है लेकिन अब लालू पृषाद यादव को किसी भी हालत में 23 नवंबर को पटना के सवल कोट मे आपको बता दे कि कोट की तरफ से ये आदेश दिया गया है जिसके तहद अब लालू पृषाद यादव को किसी भी परस्थिती में किसी भी हालात में 23 नवंबर को पटना के सवल कोट में आना ही होगा आपको बता दे कि इससे पहले भी लालू पृषाद यादव को पेश होने की बात अदालत की तरफ से कही गई थी लेकिन इसके बावजोद उपस्थत नहीं होने की वज़ो से अब तारीक का एलान करते हुए पटना सवल कोट ने बताया है कि आखिर कब लालो पुशाद यादव को आना है ऐसे में जो जानकारी है उसके मताबिक 23 नवंबर को ला आज है वो चल रहा है लेकिन सबके बीच कोट की तरफ से अब ये नया आदेश आ चुका है जसके तहट अब 23 नवंबर को लालो पुशाद यादव को पटना आना ही पड़ेगा आपको बताई कि पटना सिवल कोट सिर्चारा घोटाला मामले की सुनवाई कर रही CBI की उपस्थिती का आदेश पारत किया है इससे पुर्व इस अदालत ने सभी अभियुक्तों को मामले में उचत पैरवी करने का नरदेश दिया था जसके बाद मंगलवार को आरके राना जगदेश शर्मा ध्रोफ भगद बैग जूलियस त्रिपुरारी मोहन प्रशाद फेड उपस्थिती दर्ज कराई इसके बाद अदालत ने मामले में 23 नवंबर 2020 की अगली तथे नश्रत करते हुए सभी आरूपीतों को सदे उपस्थित होनी का आदेश दिया है मामला भागलपुर के बाका उपकोशागार से लगभग 46 लाग की फरजी विपत्रों पर पशुपालन वबाक से सडियंत के तहत अवैध निकासी का है और यहीं वज़़ है कि पटना के सिवल कोट की तरफ से यादेश दिया गया है जिसके तहट अब लाल पुशाद यादव को 23 नवंबर को पटना के सिवल कोट में उपस्थित होना ही पड़ेगा आपको बता दे कि बीटे कई दिनों से लाल पुशाद यादव की सेहत में क पीच चारा घोटाला मामले में लाल पुशाद यादव को कोई राहत मलता हुआ नजग नहीं आ रहा और यहीं वज़़ है कि पटना के सिवल कोट से ये एक और आदेश सामने आ चुका है जिसके तहत अब 23 नवंबर को किसी भी हालत में लाल पुशाद यादव को पटना आना ही होगा आप देखने वाली बात होती है कि 23 नवंबर को क्या लाल पुशाद यादव पटना आते हैं क्योंकि ये जो आदेश है वो कोट की तरफ से दे दिया गया है और बताया गया है कि चाहे कुछ भी हो जाए लाल पुशाद यादव को पस्तित होना ही होगा ऐसे म अब अंतजार है 23 नवंबर का देखने वाली बात होती है कि इस चाड़ा घुटाला मामले में लाल परशाद यादव कब पटना आते हैं और कब कोट में उपस्त होते हैं क्योंकि 23 नवंबर के दिन को नरधारित कर दिया गया है ऐसे में अब अन्तजार है लाल पिशाद यादव के आने का। फिलाल के इतना ही जादा अपड़ीट के लिए अबने रिये निव फोनेशन के साथ नमशकार।